Hello and welcome friends, this is am Pachouri and you are watching Masters in Ethical Hacking YouTube channel. और आज हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के बारे में। जैसे कि आप सभी लोगों की डिमांड थी कि मैं इस टॉपिक से रिलेटेड वीडियो बनाऊं, तो आज हम बात करने वाले हैं traffic lights के बारे में। तो दोस्तों सीधा अगर मैं बात करूं हैक करना, तो दैट इज़ मतलब ऐसा नहीं है कि इम्पॉसिबल है, लेकिन पॉसिबल है। लेकिन हम में से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो सीधा चाहते हैं कि भाई ट्रैफिक लाइट को हैक कर लो, लेकिन उसके बेसिक जो फंक्शंस हैं उन्हें नहीं जानते। तो पहले मैं आपको बता दूँ इस ये जो वीडियो है इसमें हम क्या क्या चीज़ें सीखने वाले हैं। सबसे पहले हम जानेंगे कि वास्तव में ट्रैफिक सिग्नल्स हैं वो किस तरह से काम करते हैं, कितने पार्ट्स में डिवाइडेड होते हैं, कौन सी ऐसी कंपनीज हैं जो उन्हें मैन्युफैक्चर करती हैं, इवन ट्रैफिक लाइट जो ट्रैफिक सिग्नल्स कंट्रोलर है वो किस तरह से काम करते हैं, इंडिया में क्या ये पॉसिबल है, अगर है तो किस तरह से पॉसिबल है, और आउटसाइड ऑफ इंडिया ये किस तरह से होता है, इसके अंदर कौन-कौन से टूल्स का इस्तेमाल किया जाता है और किस तरह की प्रोसेस का हम इस्तेमाल करने वाले हैं। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में ये सारे टॉपिक कवर अप होने वाले हैं, उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे क्लासिफिकेशन ऑफ traffic signals की। traffic signals जो होते हैं ये कंट्रोल डिवाइसेस होती हैं जिनसे हमें पता चलता है कि कब हमें रुकना है, कब चलना है। आप सभी जानते हैं बखूबी रेड, ग्रीन और येलो सिग्नल्स के बारे में। तो ये जो सिग्नल्स हैं इन्हें हम कह सकते हैं थ्री, आ, तीन कैटेगरीज में हम इन्हें क्लासीफाई कर सकते हैं। Number one traffic control system, number two pedestri-, pedestrian signals, number तीन स्पेशल traffic signals. तो सबसे पहले अगर हम बात करें ट्रैफिक कंट्रोल सिग्नल्स, ये तीन तरह के हो सकते हैं या फिर इसी के सब टाइप आप इन्हें कह सकते हैं। Fix time signals, manually operated signals और ट्रैफिक एक्चुएटेड यानी कि ऑटोमेटिक सिग्नल्स। तो फिक्स टाइम जो सिग्नल्स होते हैं एक पर्टिकुलर फिक्स टाइम के बाद ऑन और ऑफ होते रहते हैं। जैसा कि आपने देखा होगा, ये हमारे इंडिया में भी बहुत अलग-अलग प्लेसेस पे अलग-अलग तरह के सिग्नल्स का इस्तेमाल किया जाता है। कुछ जगह पे होता है कि कंप्यूटर से भी हम उन्हें हैंडल करते हैं, जिस हिसाब से जहां ट्रैफिक ज़्यादा होगा तो उस हिसाब से ही वो वर्क करेंगे, सिग्नल्स हाईलाइट्स होंगे। लेकिन कुछ जगहों पर ऐसा होता है कि एक पर्टिकुलर टाइम के बाद जो सिग्नल्स हैं वो चेंज होते रहते हैं, रेड, ग्रीन, येलो जो भी है, तो एक पर्टिकुलर टाइम के अकॉर्डिंग वो काम करते हैं, तो उन्हें बोलते हैं फिक्स टाइम सिग्नल्स। दूसरा होता है मैन्युअली ऑपरेटेड सिग्नल। जैसा कि नाम से पता चल रहा है मैन्युअली ऑपरेटेड, ये जो सिग्नल्स होते हैं ये डिपेंड करता है इनकी वर्किंग क्राउड के ऊपर। यानी कि मान लीजिए किसी भी फिक्स टाइम पे, जैसे कि इवनिंग टाइम पे किसी भी पर्टिकुलर एरिया में ट्रैफिक ज़्यादा रहता है, तो वहाँ जो सिग्नल्स हैं वो मैनुअली सेट किए जाते हैं कि भाई पाँच बजे से छः बजे तक यहाँ ये जो सिग्नल्स हैं इस तरह से काम करेंगे, सुबह आठ बजे इस तरह से काम करेंगे और दोपहर को इस तरह से काम करेंगे। तो इस तरह के जो सिग्नल्स हैं उन्हें मैनुअली ऑपरेटेड सिग्नल्स बोला जाता है। And third one is traffic actuated यानी कि ऑटोमेटिक सिग्नल्स। ऑटोमेटिक सिग्नल्स आप इन्हें कह सकते हैं कि कंप्यूटर से भी हम इन्हें हैंडल करते हैं, ट्रैफिक का आ, जो सिचुएशन है वो चीज़ें देखकर। तो ये तीन तरह के आ, इसके पार्ट्स हैं ट्रैफिक कंट्रोल करने के जो सिस्टम्स हैं ये तीन हैं। सेकेंड पे हम बात करेंगे पेडिस्ट्रियन सिग्नल्स। पेडिस्ट्रियंस जो सिग्नल्स होते हैं ये ट्रैफिक के हिसाब से ही ऑन और ऑफ होते हैं। ये मेनली काम करते हैं जो लोग पैदल चलते हैं साइड में, तो उनके अकॉर्डिंगली कब इन्हें ऑन करना है कब इन्हें ऑफ करना है, तो ये ट्रैफिक के हिसाब से काम करते हैं। एंड स्पेशल traffic signals जो कि आपने देखा होगा कि रिटर्न में आता है, लिखा हुआ होता है, कई बार फॉरेन की अगर हम बात करें तो वहाँ पे लिखा होता है नाउ यू कैन मूव या स्टॉप, इस तरह के सिग्नल्स होते हैं। यानी कि रेड ग्रीन येलो लाइट्स नहीं होती हैं, स्पेशल सिंबल्स बने होते हैं, क्रॉसिंग मार्क्स का सिंबल हो गया तो वो भी आपने कई बार देखे होंगे। तो उन सिंबल्स के अकॉर्डिंग ये काम करते हैं, इन्हें बोलते हैं स्पेशल traffic signals. अब हम बात करते हैं traffic signal जो होता है वो किस तरह से काम करता है। दोस्तों एक traffic signal होता है, standard set of traffic signals जो होगा उसके अंदर ये चीज़ें होती हैं। traffic signal कंट्रोलर होगा, दूसरा है व्हीकल डिटेक्टर लूप्स होंगी या फिर आप कह सकते हैं पेडिस्ट्रियन पुश बटन्स लगे होते हैं, and next one is traffic signal lanterns, जो लैंटर्न्स कह सकते हैं कि जो चारकोल वगैरह से मिला के जो भी सड़क बनी होती है वो लैंटर्न्स उनमें काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। आपने देखा होगा बहुत छोटी छोटी लाइट लैंटर्न्स में इंटरनली फिट होती हैं, वो एक तरह से सेंसर वाला काम करती हैं। Next one is post pits and underground electrical cables that connect all the components together. तो इंटरनली उसमें केबल्स जुड़ी होती हैं जो traffic signals तक, यानी कितने व्हीकल उससे क्रॉस कर गए हैं इसकी इंफॉर्मेशन सिग्नल के पास भेजती हैं और वो ऑन या ऑफ होते हैं। तो ये सारी चीज़ें मिलकर एक traffic signal को काम करने में हेल्प करती है। अगर हम बात करें traffic signal कंट्रोलर, ये मेन इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। जैसे कि अभी बात चल रही थी क्या इंडिया में पॉसिबल है, दोस्तों इंडिया में ज़्यादातर जो चीज़ें हैं वो इंटरनेट से जुड़ी हुई नहीं है, और इंटरनेट से जुड़ी नहीं है तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो हैक नहीं हो सकती, वो हैक हो सकती है, हार्डवेयर की भी चीज़ें हैक होती हैं। तो अगर आप चाहते हैं इंडिया में इस तरह का काम करना, क्योंकि कुछ ही प्लेसेस पे इंटरनेट से रिलेटेड जुड़ी हुई चीज़ें हैं तो वो तो आसानी से प्रोग्रामिंग और कई अलग अलग तरह से हो सकती हैं, लेकिन ऑफलाइन की अगर हम बात करें तो उसके लिए आपको traffic signal कंट्रोलर, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं, उसको आपको कंट्रोल करना होगा, उस पर अपना, उस पर अपनी कमांड बनानी होगी, तभी आप ऐसा कर पाएंगे। ये ज़्यादातर सड़कों पे हर जगह आपको आसानी से मिल जाएंगे। तो इंडिया में ज़्यादातर यही चीज़ें होती हैं, जो traffic signal कंट्रोलर होते हैं इन्हीं की मदद से ये सारा काम होता है। आप यहाँ देख सकते हैं नेट की जो केबलिंग है, पूरा एक कंट्रोल सेंटर बिछा हुआ है यहाँ पे, और ये पूरा नज़र रखे हुए होते हैं। तो डेफिनेटली अगर आपको इन पे कंट्रोल बनाना है तो देन कंट्रोल सेंटर के अंदर जो सॉफ्टवेयर्स यूज़ हो रहे हैं या जो भी सिस्टम का वो इस्तेमाल कर रहे हैं वो हैक करके आप इन पे कंट्रोल बना सकते हैं। This one is the second way. तो कंट्रोलर से आप यहाँ देखेंगे मैंने अलग अलग डायग्राम्स दिए हैं ताकि आप उसे अच्छे से समझ सकें। traffic signals, ये जो बॉक्स दिखाई दे रहा है आप यहाँ देख सकते हैं एन एन पोर्ट लिखा हुआ है one A five one five zero A, तो मतलब ये इसमें मेन काम कर रहा है और इसका पूरा जो कंट्रोल है वो एक ऑफिस के हाथ में है, ट्रैफिक मैनेजमेंट सेंटर, ये ही सारा कुछ देख रहा है। तो बड़े शहरों में बिग सिटीज़ जो होती हैं वहाँ पे इस तरह की चीज़ें होती हैं, लेकिन वहाँ पे आपको ये चीज़ हैक नहीं करनी, यानी कि हार्डवेयर नहीं, वहाँ पे आपको जो मैनेजमेंट सेंटर है उनके सॉफ्टवेयर से कनेक्ट होना पड़ता है, जिसके लिए अलग अलग तरह के अटैक्स होते हैं, वो आप उनका इस्तेमाल कर सकते हैं। इवन प्रैक्टिकली आप चाहें तो यहाँ पे एक बहुत छोटा सा डायग्राम है जो इन चीज़ों को मैनेज करके देखता है। आप यहाँ देख सकते हैं डिस्टेंस के हिसाब से अलग अलग जो सिग्नल्स हैं, जो लाइटिंग्स हैं, वो उन लाइटिंग्स को शो करती हैं जिस हिसाब से वहाँ पे क्राउड होता है, क्योंकि जो सेंसर्स लगे होते हैं उनके अकॉर्डिंगली ये डिटेक्ट करता है। तो गा, सेंसर्स गाड़ियों के अंदर भी होते हैं और रोड के अंदर भी जो इंटरनली जैसे कि मैंने आपको बताया वो बिल्ड किया जाता है। अब अगर हम बात करें कि यार ये ट्रैफिक लाइट बनाने वाली कंपनी कौन सी है, तो जैसे कि मैं अगर बात करूं डेफकॉन के अंदर, डेफकॉन 22 में आ, ऐसा हुआ था कि traffic lights को हैक करके दिखाया गया था, तो डेफिनेटली वहाँ पे मैन्युफैक्चर लिया था उन्होंने एक कंपनी का, तो उसके बारे में हम आगे बात करेंगे। लेकिन ये कंपनीज हैं जो traffic lights को बनाती हैं, इनकी कोई भी डिवाइस आपको आसानी से वैसे मिल भी सकती है और नहीं भी, दैट डिपेंड करता है। कुछ चीज़ें होती हैं गवर्नमेंट चीज़ें वो आपको आसानी से नहीं मिलती, तो आप उन पे हार्डवेयर के वे में अपनी प्रैक्टिस करके देख सकते हैं या कमियां निकाल के देख सकते हैं। तो इन इंडिया तो ये पॉसिबल है, या तो कंट्रोल सिस्टम को हैक कीजिए या फिर उस जो बॉक्स है कंट्रोल सिस्टम वाला, ट्रैफिक कंट्रोल सिस्टम का, उस पर कीजिए। इंडिया के अंदर एक कंपनी है ट्रैफिकट्रॉनिक्स, जो कि ट्रैफिकट्रॉनिक्स इंडिया प्राइवेट लिमिटेड, जो कि इंडिया के अंदर ज़्यादातर ट्रैफिक सिग्नल्स को बनाने का काम करती है। अब अगर हम बात कहें आउटसाइड की, तो दोस्तों जैसे कि मैं अभी आपको बता रहा था कि एक टॉपिक प्रेजेंट किया गया था डेफकॉन में, डेफकॉन 22 जो हुआ था उसके अंदर ये टॉपिक पे प्रेजेंट किया गया था और उन्होंने 100 से ज़्यादा वायरलेसली नेटवर्क traffic lights को हैक करके भी दिखाया था। तो इसमें जो समझने वाली बात है, 2014 में जो उन्होंने ये हैक करके दिखाया वो वायरलेस traffic lights थी, और इंडिया के अंदर अगर हम बात करें वायरलेस traffic lights की तो बहुत कम लेवल में आपको मिलेंगी, एंड आउटसाइड ये बहुत ज़्यादा बड़े लेवल पे आपको मिल जाएंगे, क्योंकि ज़्यादातर वहाँ पे सारा चीज़ आईओटी यानी कि इंटरनेट ऑफ थिंग्स से जुड़ा हुआ है ज़्यादातर चीज़ें। तो उन्होंने तीन मेजर वल्नरेबिलिटीज़ के बारे में पता लगाया, unencrypted radio signals, use of factory default user name and password. तो यहाँ पे देखिए default user name and password का मतलब ये है कि जो भी मैन्युफैक्चरर कंपनीज हैं, जैसे कि ट्रैफिक अभी मैं आपको बता रहा था कि कंट्रोल सिस्टम्स को बनाने वाली जो कंपनीज हैं वो एक डिफ़ॉल्ट यूज़र नेम और पासवर्ड रखती हैं, जिससे कि कोई जो परचेज करने वाला है वो उन्हें आसानी से एक्सेस कर सके। और कई बार जो इन्हें परचेज करने वाले होते हैं, मान लीजिए रोड को बनाने का या ट्रैफिक सिग्नल्स को सेट करने का कॉन्ट्रैक्ट जिसे भी दिया गया होगा, वो कई बार इन डिफ़ॉल्ट यूज़र नेम और पासवर्ड्स को नहीं बदलते, तो इसका बेनिफिट आपको मिल सकता है। And third one is debugging port. अब डीबगिंग जो पोर्ट है ये वी एक्स वर्क्स करके एक रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम होता है, तो उसके अंदर ये पोर्ट दी गई है जिसकी मदद से आप अपनी टेस्टिंग वगैरह कर सके, लेकिन हाल ही में इसे एक वल्नरेबिलिटी करार दिया गया था। तो ये सारी वल्नरेबिलिटीज़ के बारे में उन्होंने पता लगाया। हम इसे थोड़ा और आगे बढ़ाते हैं। ऐसा करने के लिए जो हैकर्स थे, रिसर्चर्स थे, उन्होंने सेंसिस सेंसिस वो कंपनी है जो कि traffic signal कंट्रोलर बनाती है, वहाँ से ये इंस्ट्रूमेंट खरीदा फोर थाउजेंड डॉलर का। तो बाद में जब उन्होंने research कर ली तो उसके बाद उन्हें पता चला कि आ, मतलब ऐसा करने के लिए आपको ये जो आ, इसे एक्सेस पॉइंट का नाम दिया गया। तो इस एक्सेस पॉइंट की ज़रूरत नहीं होती है, इसे तो आप नॉर्मली एक लैपटॉप, एक वाईफाई कार्ड जो कि डेटा ट्रांसमिट कर सकता हो और एक सॉफ्टवेयर जैसे कि वायरशार्क हो गया जो कि आपके डेटा पैकेट्स को कैप्चर कर सके। इन नॉर्मल सी चीज़ों की मदद से आप ऐसा कर सकते हैं। तो एक्सेस पॉइंट जो होता है इंटरसेप्ट करता है डेटा को जो भी सेंसर्स के जरिए भेजा जाता है। तो आप यहाँ पढ़ सकते हैं, without the access point and software you can sniff the wireless data but it will be difficult to understand what everything means. तो मतलब एक्सेस पॉइंट के बिना आप स्निफ तो कर सकते हैं वायरलेस डेटा को वायरशार्क जैसे इंस्ट्रूमेंट्स की मदद से, बट ये डिफिकल्ट होता है थोड़ा सा। जो एक्सेस पॉइंट की ज़्यादातर केसेस में आपको ज़रूरत भी नहीं है, बिना इसके भी आप ये कर सकते हैं। आप यहाँ देखिए, इसकी थोड़ा सा डायग्राम के जरिए मैं आपको कोशिश करूँगा ये चीज़ें समझाने की। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं वायरलेस रेडियो हो गया जो कि सिग्नल ट्रांसमिट करने वाला काम कर रहा है, कैमरा एंड इंडक्शन लूप है, कंट्रोलर है, एम एम यूज़ हैं। ये सारी चीज़ें uh, मिलकर मतलब हेल्प करती हैं कि किस पर्टिकुलर टाइम पे किस तरह का जो सिग्नल है वो हाईलाइट हो, क्योंकि जैसे कि मैंने आपको बताया गाड़ियों के अंदर भी सेंसर्स वगैरह लगे होते हैं। इस डायग्राम को मैं थोड़ा क्लियर कर देता हूं आपको। सेंसर्स जो होते हैं वो डिटेक्ट करेंगे कार्स और इंस्पेक्ट करेंगे इंफ्रास्ट्रक्चर को, यानी कि जो व्हीकल गुजर रहा है वो किस तरह का है, हैवी व्हीकल है या लो है, स्मॉल जो गाड़ियाँ स्मॉल जो गाड़ियाँ होती हैं उस तरह का है। कंट्रोलर क्या करेंगे, रिसीव करेंगे डेटा को सेंसर से और कंट्रोल करेंगे लाइट की स्टेट को, यानी कि किस तरह की जो लाइट है वो अप होनी चाहिए। मान लीजिए रेड है, ग्रीन है, वो सेंसर से जो इन्फॉर्मेशन मिल रही है उस इंफॉर्मेशन के हिसाब से कंट्रोलर उसे कंट्रोल करते हैं। Next one is communicational channel, जो काम करते हैं हार्डवायर कम्युनिकेशन, मतलब जिसकी मदद से कम्युनिकेशन हो सके, जो कि एक वायर की फॉर्म में होता है, इलेक्ट्रिकल मींस वायरलेस भी हो सकता है। Next one is malfunction management unit, यानी कि एमएमयू, जो मैनेज करती है पोटेंशियल कन्फ्लिक्ट्स को जो कि हार्डवेयर की सेफ्टी के लिए होते हैं, उन्हें पूरा मैनेज करने का काम करता है। एंड मैकेनिज्म जो भी होता है, ये पूरी चीज़ें मिलकर काम करती हैं। आप इसे यहाँ देख सकते हैं कि ये किस तरह से काम कर रही है। तो definitely this one is the complete process. अगर आप ये चाहते हैं तो वाईफाई, जैसे कि मैं अभी आपको बता रहा था वाईफाई कार्ड, तो वाईफाई कार्ड में यहाँ पे एक रेंज आपको याद रखनी होगी रेडियो सिग्नल्स की। अगर हम बात करें, कोई भी एक ऐसा कार्ड जो रेडियो सिग्नल ट्रांसमिट कर सके 5.8 गीगाहर्ट्ज़ और 900 मेगाहर्ट्ज़ रेडियो सिग्नल्स रिड्यूस प्रोड्यूस कर सकता हो जो, तो ये आपको याद रखना है। और मोस्टली अगर हम बात करें तो नॉर्मली 802.11n के ये कार्ड में आसानी से मिल जाता है। कई बार ये जो फ्रीक्वेंसी है 802.11n है जो कि आपकी ज़्यादातर वाईफाई कार्ड्स में आसानी से आपको मिल जाता है। मॉनिटर मोड वगैरह इनेबल करने के लिए भी हमें इस तरह के कार्ड्स की ज़रूरत होती है। तो ये कार्ड अगर आपके पास, एक लैपटॉप आपके पास है और ये फ्रीक्वेंसी आप प्रोड्यूस कर सकते हैं, तो आसानी से आप उन पर कंट्रोल यानी कि traffic lights का जो सिग्नल्स हैं उनसे डेटा कैप्चर कर सकते हैं वायरशार्क जैसे सॉफ्टवेयर की मदद से। The next one is कि ऐसा करने के लिए जो कंट्रोलर्स होते हैं, अगर हम बात करें कंट्रोलर्स भी तो किसी ना किसी सिस्टम, ऑपरेटिंग सिस्टम या सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल करते होंगे। तो मैं आपको बता दूं जो कंट्रोलर्स हैं वो यूज़ करते हैं वी एक्स वर्क्स 5.5 वर्जन। हालांकि अभी इसका वर्जन अपग्रेड हो गया है, 7 भी आ चुका है। तो वी एस वर्क्स एक रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम है। तो कंट्रोलर जो हैं ट्रैफिक लाइट वाले वो इस्तेमाल करते हैं V X work real time operating system का। इसकी मदद से आप चाहें तो ये पूरा जो प्रोसेस है इसे कर सकते हैं। तो पैकेट्स को स्निफ करना है, क्योंकि इससे जो पैकेट्स आप स्निफ करेंगे वो इनक्रिप्टेड नहीं होते, सबसे अच्छी बात ये है। और अगर वो इनक्रिप्टेड नहीं है तो सीधा-सीधा आप उन्हें आसानी से समझ सकते हैं। और इसी की मदद से डिनाइल ऑफ सर्विस जैसे अटैक भी उन पे किए जा सकते हैं। अब आप कहेंगे कि डिनाइल ऑफ सर्विस अटैक का इस प्रोसेस पे क्या बेनिफिट है, तो मैं आपको बताना चाहूँगा दोस्तों कि डिनाइल ऑफ सर्विस जैसा अटैक करके डेफिनेटली जो लाइट की प्रेजेंस है वो एक जैसी ही रहेगी। मान लीजिए रेड है तो रेड ही रहेगा, ग्रीन है तो ग्रीन ही रहेगा, एक ही स्टेट में हो जाएगा। ऐसा उन्होंने प्रैक्टिकल किया भी था। और अगर हम latest सिस्टम्स की बात करें तो latest के अंदर भी ये तीनों जो प्रोसेस मैंने आपको बताई ये अभी भी काम करती है। लेकिन इन इंडिया में कैसे करना है और आउटसाइड कैसे करना है, ये पूरी प्रोसेस होप सो आपकी समझ में आ गई होगी। अगर आपके माइंड में कोई भी क्वेश्चन है तो प्लीज़ comment बॉक्स में comment करें और ऐसी ही बेहतरीन इन्फॉर्मेशन के लिए देखते रहें YouTube channel Masters in Ethical Hacking. Thank you friends, good bye.